दो अक्टूबर को जब Aryan को arrest किया गया था और उसके बाद उन्हें ncb के office लाया गया था, तो वहां पर Aryan से पूछताछ भी हुई थी, इंट्रोगेशन किया था खुद Sameer वानखेड़े ने। इस इंट्रोगेशन के दौरान Sameer वानखेड़े को Aryan ने कुछ ऐसी बात कही जिससे वो खुद भी चौंक गए। आज ही ये रिपोर्ट आई है। तीन अक्टूबर को पूरे दिन Aryan से पूछताछ हुई थी, खुद Sameer वानखेड़े ने ये पूछताछ की थी। ncb के रूल्स है कि जो लोग ड्रग्स मामले में पकड़े जाते हैं उनसे पूछताछ के अलावा उनकी काउंसलिंग की जाती है, उन्हें समझाया जाता है कि जो काम आप कर रहे हो वो कितना खतरनाक है और उससे आप दूसरों को क्या संकेत दे रहे हो और आपकी वजह से दूसरों की लाइफ कितनी नष्ट होगी। यानी कि ड्रग्स को लेकर aryan khan की काउंसलिंग ली थी खुद Sameer वानखेड़े ने। जाहिर सी बात है Aryan की उम्र तेईस साल है और इस उम्र में अगर वो ड्रग्स में पड़े हैं तो ये चिंता की बात ही है। तो Sameer वानखेड़े ने Aryan को समझाने की कोशिश की। उस वक्त Aryan ने Sameer वानखेड़े से एक वादा किया। Aryan ने रिपोर्टेडली Sameer वानखेड़े को कहा कि वो जेल से बाहर निकलने के बाद एक अच्छा आदमी बनेगा, अच्छा काम करेगा, नाम रोशन हो वैसा ही काम करेगा। ये वादा Aryan ने Sameer वानखेड़े के साथ किया। इसके साथ ही Aryan के साथ जितने भी लोग थे उन्होंने भी यही वादा किया। फिलहाल Aryan आर्थर रोड जेल में है, उन्हें कॉमन बैरल में शिफ्ट कर दिया गया है। अब वो नॉर्मल कैदी वाली ही लाइफ जी रहे हैं। घर का खाना उन्हें अलाउड नहीं है, हालांकि घर के कपड़े वो पहन सकते हैं। shahrukh khan ने Aryan के खाने के लिए पैंतालीस सौ रुपये मनी ऑर्डर के जरिए भिजवाए हैं, जिससे वो कैंटीन से मनचाहा खाना खा सके। बीस तारीख को Aryan की बेल पर सुनवाई है।